Hello everyone, welcome back to my YouTube channel SK institute of design, जहाँ मिलता है आपको AutoCAD के tutorials देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको AutoCAD के इन चार कमांड्स के बारे में बताने वाला हूँ। Break command, polygon command, arc command and trim command. So video start करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले BREAK command यूज़ करने के लिए आपको लाइन ड्रॉ करनी होगी। सो लाइन ड्रॉ करने के लिए आपका शॉर्टकट की होता है एल एंटर। मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी एंड यहाँ पे BREAK command यूज़ करने के लिए आपको टाइप करना पड़ेगा break, B R E A K, break enter. फिर यहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट पॉइंट पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे सिंपली आपको ये जो फर्स्ट पॉइंट है, सिंपली आपके कर्सर को वहाँ पे आपको लेके जाना है and right hand side scroll करना है। आपको पॉइंट, एक रैंडम पॉइंट या फिर जो आपकी डायग्राम में डायमेंशन दी होगी उसे आपको सिंपली सेलेक्ट कर लेना है या फिर टाइप कर देना है। मैं यहाँ पे डायमेंशन नहीं है मेरे पास, सो मैं यहाँ पे सिंपली आपको करके दिखाता हूँ। सेम प्रोसीजर आपको राइट हैंड साइड से ये वाले पॉइंट पे आपको कर्सर लेके जाना है and left hand side scroll करना है एंड इस पॉइंट को आपको सेलेक्ट कर लेना है। सो मेरा यहाँ पे BREAK command का यूज़ हो चुका है। अगर आपकी डायमेंशन डायग्राम में गिवन है सो आप डायमेंशन यहाँ पे इनपुट करेंगे तो आपके उसके बीच में BREAK command का यूज़ हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं POLYGONE command के बारे में। सो POLYGONE command ड्रॉ करने से पहले, बताने से पहले हमें यहाँ पे circle ड्रॉ करना होगा। सो मैं यहाँ पे एक circle ड्रॉ कर देता हूँ, सी एंटर, एंड ये एक circle ड्रॉ हो चुका है। एंड यहाँ पे POLYGONE का शॉर्टकट की होता है पी ओ एल एंटर। यहाँ पे number of sides command tab में आपको पूछ रहा है, सो यहाँ पे मैं नंबर ऑफ साइड्स यहाँ पे सिक्स एंटर कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आपको पूछ रहा है या तो आप एज का डायमेंशन डालो या फिर आपको सेंटर पॉइंट सेलेक्ट करो। सो मैं यहाँ पे सेंटर पॉइंट सेलेक्ट कर देता हूँ। फिर यहाँ पे दो ऑप्शन अगेन, यहाँ पे इंस्क्राइब्ड इन सर्कल और सर्कमस्क्राइब्ड अबाउट सर्कल, दो ऑप्शन यहाँ पे आए। सो इंस्क्राइब्ड इन सर्कल का मतलब होता है जो आपका POLYGONE बनेगा वो इस सर्कल के अंदर बनेगा, और सर्कमस्क्राइब्ड अबाउट सर्कल का मतलब होता है जो ये POLYGONE है आपका वो सर्कल के बाहर बनेगा। ठीक है। सो यहाँ पे जो है अगर आपके POLYGONE का रेडियस सर्कल के रेडियस से छोटा है तो हम वहाँ पे इंस्क्राइब्ड इन सर्कल का यूज़ करेंगे, और अगर आपके POLYGONE का रेडियस सर्कल के रेडियस से बड़ा है सो हम वहाँ पे सर्कमस्क्राइब्ड अबाउट सर्कल का यूज़ करेंगे। सो मैं यहाँ पे इंस्क्राइब्ड इन सर्कल को सेलेक्ट कर रहा हूँ एंड यहाँ पे जो है आपको डायमेंशन यहाँ पे 80 एंटर कर देता हूँ। सो मेरा यहाँ पे 80 डायम 80 रेडियस का एक POLYGONE 6 साइड का ड्रॉ हो चुका है।
सिंपली मैं यहाँ पे फिर से पी ओ एल एंटर करूँगा, यहाँ पे नंबर ऑफ साइड 6 एंटर करना है। फिर यहाँ पे आपको सेंटर पॉइंट को सेलेक्ट कर लेना है। सेंटर पॉइंट का सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे सर्कमस्क्राइब्ड अबाउट सर्कल का यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ एंड यहाँ पे जो है मैं यहाँ पे रेडियस 200 इनपुट कर रहा हूँ। सो मेरा यहाँ पे 200 रेडियस का एक POLYGONE यहाँ पे यूज़ हो चुका है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा POLYGONE कमांड। अब बात कर लेते हैं ARC कमांड के बारे में। सो ARC कमांड के लिए एल एंटर एंड यहाँ पे आपको 3 points, okay. ARC command, so ARC command का शॉर्टकट की होता है ए आर सी एंटर। आपका कोई भी ARC हो वो इससे आपका बन जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको कभी-कभी किसी किसी डायग्राम में बाय चांस किसी किसी डायग्राम में ARC के इन सारे कमांड्स के बारे में आपको कोई एक कमांड यूज़ होता है, सो यहाँ से आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं क्विक एक्सेस टूल बार में जा करके, ठीक है। वरना बेसिकली आप ए आर सी एंटर करेंगे, ए आर सी एंटर करेंगे तो आपका वो ARC ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। ये ARC में जैसे अभी 3 पॉइंट है, सो मैं यहाँ पे किसी भी 3 पॉइंट को सेलेक्ट करूँगा, सो मेरा उसके बीच में एक ARC ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ARC वो है स्टार्ट एंड रेडियस, ठीक है। सो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, स्टार्टिंग पॉइंट को सेलेक्ट करता हूँ, फिर यहाँ पे आपको एंड पॉइंट को सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे इसके बीच में मैं रेडियस इनपुट कर देता हूँ। सो मेरा ये हो गया एक ARC ड्रॉ, ठीक है। अब जैसे कि मैं इसका क्विक एक्सेस टूल बार का बिना यूज़ किए यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ए आर सी एंटर, जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैं यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट को सेलेक्ट कर लूँगा, सेकंड पॉइंट को सेलेक्ट कर लूँगा एंड यहाँ पे मैं अगर थर्ड पॉइंट को सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिक यहाँ पे ARC ड्रॉ हो जाएगा। सेम चीज़ यहाँ पे है, फिर से ए आर सी एंटर करूँगा, फर्स्ट पॉइंट को सेलेक्ट करना है, सेकंड पॉइंट को सेलेक्ट करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप जितने का भी रेडियस चाहते हैं आप यहाँ पे सिंपली इनपुट कर दे, तो मैं यहाँ पे, अ, 100 का चाहता हूँ। सो यहाँ पे मेरा 100 का रेडियस का सर्कल, यहाँ पे जो ये कॉर्ड लेंथ बोलते हैं इसको, तो यहाँ पे मेरा कॉर्ड लेंथ 100 का यहाँ पे ड्रॉ हो चुका है, ठीक है। सो आप ऐसे ARC कमांड का यूज़ कर सकते हैं। ये जो क्विक एक्सेस टूल बार में आपको ARC के इतने 11 कमांड्स जो आपको देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, इसका आप directly use A R C enter करके कर सकते हैं। हाँ, किसी किसी डायग्राम में आपको इस क्विक एक्सेस टूल बार वाले ARC का यूज़ करना पड़ता है, तो आप यहाँ पे जाके उसे सेलेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर इस ARC कमांड के बारे में इन सारे 11 कमांड को यूज़ कैसे करना है, अगर उसके बारे में आपको ट्यूटोरियल्स चाहिए तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा बना करके, आप उसके लिए मुझे कमेंट करेंगे तब, ठीक है। बेसिकली ये जो ARC कमांड के 11 टाइप्स है वो एक दूसरे से सिमिलर है, ठीक है, एक दूसरे से सिमिलर है।
अगर आपको ये डायग्राम नहीं भी यूज़ करना आ रहा है तो सिंपली आप किसी भी एक पॉइंट पे लेके जाएंगे एंड उसे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको ये चीज़ यहाँ पे बता देगा AutoCAD कि यहाँ पे आपको कैसे इस पॉइंट को यूज़ करना है। अब जैसे मैंने यहाँ पे स्टार्ट सेंटर एंड पे रखा है अपने माउस को एंड यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि आपको यहाँ पे कैसे इस ARC को यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं TRIM कमांड के बारे में। सो यहाँ पे TRIM कमांड के लिए अब जैसे मैंने ये एक डायग्राम बनाया है, ठीक है। अब इस डायग्राम में मुझे ये वाला पार्ट, ये दोनों पार्ट मुझे नहीं चाहिए। सो मैं यहाँ पे TRIM कमांड का यूज़ करूँगा जिसका शॉर्टकट की होता है टी आर डबल एंटर, ठीक है। टी आर एंटर एंटर आपको प्रेस करना है। फिर जिस ऑब्जेक्ट को आपको रिमूव करना है सिंपली उस ऑब्जेक्ट को आपको वहाँ पे ये छोटे से बॉक्स को ले जा करके क्लिक कर देना है। सो ये यहाँ पे आपका वो चीज़ रिमूव हो जाएगा। अगर आपको उस चीज़ को वापस लाना है तो यहाँ पे आप स्केप करके कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे, सो ये आपका ऑटोमेटिक वो चीज़ वापस बैकअप हो जाएगा। So thank you friends for watching this video. Please video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।